हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Tasty Uploads में स्वागत है। तो Ganesh Chaturthi का त्यौहार नज़दीक आ रहा है और Ganesh Chaturthi के मौके पर modak ना बने ये तो नहीं हो सकता। तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ modak की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी लगेंगे ये आपको खाने में, लेकिन इन्हें बनाना कैसे है उसके लिए आपको ये वीडियो पूरी देखनी होगी। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं कि ये yummy yummy tasty tasty modak कैसे बनाने हैं। सबसे पहले कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे वन कप डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि नारियल का बुरादा डाल लिया है एक कप। अब इसे भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है इसे, हल्का हल्का ही भून लेंगे इसे और इसे चलाते हुए ही भूनें, वरना इसका कलर चेंज हो जाएगा। इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस इसे हल्का हल्का भून लेंगे जिससे कि इसका जो फ्लेवर है वो और भी ज़्यादा एनहेंस हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिएगा, बहुत ही टेस्टी modak बनके तैयार होने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और उसके बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने नारियल का बुरादा भून लिया है। अब इसके बाद में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ मलाई। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप मलाई डाली है। आप जितनी क्वांटिटी में modak बना रहे हो उस हिसाब से मेजरमेंट ले सकते हैं। एक चौथाई कप मलाई डाल ली है। अब इसे इसमें अच्छे से मिक्स कर लीजिए, चलाते रहें। अगर आप चलाएंगे नहीं तो ये मटेरियल जल जाएगा और बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा। तो ध्यान रखें कि इसे यूं ही छोड़ना नहीं है ज़्यादा देर के लिए बिल्कुल भी। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने यहाँ पर। तो मलाई नारियल के बुरादे में अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसके बाद में मैं यहाँ पर ऐड करूँगी मिल्क पाउडर। तो मैंने यहाँ पर एक कप मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है। मिल्क पाउडर को भी इसमें मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसी के साथ मैं यहाँ पर एक चौथाई कप दूध भी ऐड कर रही हूँ। दूध का टेम्परेचर रूम टेम्परेचर पर ही लें, दूध ना ही ठंडा हो और ना ही ज़्यादा गर्म हो। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। सारी चीज़ों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बिल्कुल स्मूथ कर लेंगे। इस तरीके से चलाते हुए अच्छे से मिक्स करें। फ्लेम को यहाँ पर मैंने स्लो रखा हुआ है। स्लो फ्लेम पर बनाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं जलेगा ये।
इसे अच्छे से चारों साइड से पकाइए, अच्छे से इसे चलाते हुए पकाएंगे तो चीज़ें अच्छे से मिक्स होंगी। अब इसके बाद में ये सारी चीज़ें जैसे ही मिक्स हो जाएंगी उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे शुगर पाउडर। तो मैंने यहाँ पर बूरा यूज़ किया है, अगर आपके पास बूरा ना हो तो आप चीनी को भी पीस के डाल सकते हैं। टोटल एक कप बूरा डाला है मैंने, बाकी आपको जितना मीठा खाना पसंद हो आप उस हिसाब से डाल सकते हैं शुगर। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जैसे ही हम इसमें शुगर पाउडर डालेंगे ना, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली हो जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर वीडियो में। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, जैसे जैसे आप इसे पकाएंगे वैसे वैसे इसकी कंसिस्टेंसी थिक होती जाएगी। तो इसे इसी तरीके से चलाते हुए पकाइए, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लगभग पाँच से छः मिनट में इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ जाती है। तो इसे इसी तरीके से चलाते हुए पकाएंगे लो से मीडियम फ्लेम पर, हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तो ये लीजिए, लगभग पाँच से छः मिनट ही लगे और इस तरीके की परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है, बिल्कुल थिक हो गया है। कढ़ाई का सरफेस भी छोड़ दिया है। इस तरीके से ही आपको रेडी करना है ये। अब इसके बाद में इससे ज़्यादा इसे पकाने की बिल्कुल नीड नहीं है। आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट रेडी हुआ है। तो जैसे ही ये इस पॉइंट पर आ जाएगा हम फ्लेम को बंद कर देंगे। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक छोटा सा बॉल बना के देखा, इस तरीके से आए तो ये परफेक्ट बन गया है। अब मैं यहाँ पर इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। तो प्लेट में ट्रांसफ़र करने के बाद में अब हम इसे तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर तीन कलर्स में बना रही हूँ ये modak. बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप एक ही कलर में बनाना चाहते हैं तो डिवाइड ना करें। सबसे पहले मैं ले रही हूँ ग्रीन कलर, सेकंड मैंने यहाँ पर येलो कलर लिया है और थर्ड मैंने यहाँ पर लिया है पिंक कलर। आप जो भी कलर यूज़ करना चाहें आप अपनी मर्ज़ी से वो कलर यूज़ कर सकते हैं। तो सारे कलर्स इसमें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ठंडे होने का वेट ना करें इसका, गरम-गरम में ही अच्छे से सारे कलर्स मिक्स कर देंगे। मैंने यहाँ पर लिक्विड कलर यूज़ किया है क्योंकि लिक्विड कलर बहुत इजीली मिक्स हो जाता है। तो यहाँ पर तीनों कलर मिक्स हो गए हैं। अब इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए, इसे पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही। जैसे ही ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम modak बनाना शुरू करेंगे। तो modak बनाने के लिए मेरे पास एक ये modak बनाने वाला मोल्ड है, यानी कि modak बनाने का सांचा है। ये आपको इजीली किसी भी जनरल स्टोर पर मिल जाएगा। आप इसे ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर ये घी लिया हुआ है, घी को हाथों पर अच्छे से लगा लेंगे।
अब थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी लेंगे हम इसमें से। सबसे पहले मैं ग्रीन कलर के modak बना रही हूँ, तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी लेंगे और उसे इस मोल्ड में रखते जाएंगे जहाँ पर modak का स्पेस है। एक्स्ट्रा भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बाद में निकल जाएगा एक्स्ट्रा। मैं यहाँ पर आपको दो तरीके बताऊंगी मोल्ड से modak बनाने के, आप दोनों तरीके देखिएगा, आपको जो भी तरीका पसंद आए आप वो फॉलो करें। सेकेंडली, मैंने बिना मोल्ड के भी modak बनाए हुए हैं, वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी मैंने डाली हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप किया हुआ है, आप वहां पर क्लिक करके बिना मोल्ड के modak कैसे बनाने हैं देख सकते हैं। अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप इसके बिना भी modak बना सकते हैं। तो अब इसे बंद कर देंगे और इसे अच्छे से इस तरीके से प्रेस करेंगे और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट होता है ना उसे इस तरीके से निकाल लेंगे। तो ये जो भी एक्स्ट्रा फिलिंग थी ये मैंने निकाल ली है। अब देखिए modak बनके रेडी है, लेकिन इसके अंदर ये जो एक्स्ट्रा है इसे भी रिमूव कर लेंगे इसमें से। बहुत इजीली हो जाता है, बिल्कुल दिक्कत नहीं आती है मोल्ड से। और अब बहुत आराम से, ज़्यादा टाइट नहीं पकड़ना है modak को, इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है, कुछ भी नहीं करना है, लेकिन कहीं जाना नहीं है। अभी आपको modak बनाने का मैं दूसरा तरीका भी बताने वाली हूँ। तो modak बनाने का दूसरा तरीका कुछ इस तरीके से है कि आप एक साथ ही ढेर सारी क्वांटिटी ले लें, उसे इस तरीके से लंबा लंबा रोल कर लें और इस मोल्ड में रख लें और उसके बाद में इस मोल्ड को बंद कर लेंगे इस तरीके से, हल्का प्रेस करेंगे और जो भी एक्स्ट्रा क्वांटिटी है उसे निकाल लेंगे, इसे थोड़ा प्लेन कर लेंगे और उसके बाद में जब आप मोल्ड खोल के देखेंगे तो आपको परफेक्ट modak की शेप मिलेगी। एक्स्ट्रा जो भी क्वांटिटी अंदर होगी वो हम रिमूव कर लेंगे, जैसे कि हमने पहले वाले मोल्ड में से रिमूव की थी। तो ये देखिए कितने परफेक्ट शेप आई है modak की, इतने टेस्टी लग रहे हैं दिखने में। तो इन्हें खाने का तो किसी का भी मन कर जाएगा ना। तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर में। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें एंड मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो जल्दी से SUBSCRIBE कर लो और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना, जिससे कि आपको मेरे आने वाली videos की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.